Hey everyone, welcome to my channel, my name is Priyad Udra and I am back again with another video. आज़ के इस वीडियो में आपके लिए लेकर आए हूँ एक National Level English Certification. इस Certificate को अगर आप लेते हैं तो आपको एपना CEFR Level पता चल सकता है, जिससे आपको यह पता चल सकता है कि आपकी English की proficiency कितनी है. इस Certificate को आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं, National, International Levels पे, बिकाज यह एक Valid Verified Certificate है, और आप इसे कहीं पे भी चाहें, आप International Universities में यूज़ करना चाहते हैं, तब भी आप यूज़ कर सकते हैं. So, आज की वीडियो में हम complete details की बात करेंगे, किस तरह की यह Certification है, कैसे आप इसको ले सकते हैं, step by step आपको गाइड करूँगी, बाकी मैंने इस Certification को अलरड़ी ले लिया है, So, आपके लिए भी easy रहेगा, because मैं आपको वो छोटे से छोटे tips और tricks दूँगी, जिसकी help से आपको यह Certification मिल पाएगी. So, चलिए शुरू करते हैं वीडियो को, बाकी अगर आप first time मेरे चानल पर visit कर रहे हैं, so please इसे subscribe जरूर कीजएगा, और अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है, इसे like और share करना ना भूले. चलते हैं main platform की तरफ, आज का हमारा main platform है English for today का, यहीं देख सकते हैं, इनका official platform है, यहाँ पे आपको बहुत सारी certifications मिल सकती है, इस platform की हैं से आप अपना grammar, English, English के courses आपको मिल सकते हैं, English का level आप चेक कर सकते हैं, so बहुत सारे courses वगरा मिल जाएंगे आप चाहें, तो इनके main section को explore कर सकते हैं, बाकि हम सीधा चलेंगे अपने test की तरफ, so free English level test आपको यहाँ पे मैल सकता है, वैसे तो 3 तरह के basic test यहाँ पे रखे गए है, एक है आपके पास standard test जिसमें आपको certification भी मिलेगी और उसमें आपको कोई payment करने की जरूरत नहीं है, जो कि आज की certification है हमारी, वैसे इनके पास premium test भी available है, जिसके अंदर भी certification available है, बट उसके लिए आपको pay करना पड़ता है, इसके अलावा आपके पास यहाँ पे free basic standard test भी है, जिसको आप यहाँ पे clear कर सकते हैं, बाकि अगर आप इनके plans जानना चाहते हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, standard plus certificate यहाँ पे premium की आप देख सकते हैं, $39 अगर आप पे करते हैं, तो आपको यहाँ पे authenticated certificate मिलता है, और यह सारी चीज़ें आपको साथ में इसके मिलेगी, यह आप चाहे को अपने employment के लिए भी use कर सकते हैं, इसके अलावा standard के अंदर आप देख सकते हैं, एक personal English language assessment आपको मिल सकते हैं, जो कि बिल्कुल free है, बट इसके अंदर assessment की availability नहीं रहेगी, तो यह है आपके पास plans, हम बात करेंगे आज का standard plus certification के उपर, जो कि बिल्कुल free में है और इसके अंदर certification भी मिलने वाली है, तो कहां से आप इस test को explore कर सकते हैं, जो आपका first option है, free standard test plus certificate, इसके अंदर आप sign up पे click कर देंगे, तो बोला जाएगा पहले account create कर लीजे, first name, last name, username, email, password और यहां पे अपने terms and condition अगरी करके आप registration कर सकते हैं, एक बार जैसे ही आपकी login sign up का process complete हो जाता है, उसके बाद आपको यहां पे उपर test को option दिख रहा होगा, text के अंदर आपके पास English level test को option है, click कर दीजे, आपके पास इस तरह का test कुल करा जाएगा, so यह है हमारा आज का test, यह बिल्कुल free of cost है, आपको कोई पैसा पे करने की जरूरत नहीं है, login हम already कर चुके है, so यहां पे लिखा गया है, the standard level test plus certificate provides a level of English proficiency, आपको यह पता चल जाता है कि आप कितने proficient है English में, बहु की sample copy दिखेगी, इसी तरह का certificate हमारे पास भी आएगा, बाकी अगर आप थोड़ा और scroll करेंगे, तो यहां पे आपको कूर्स का content पता चल जाएगा, कि किस तरह से आप test दे सकते हैं, और English level test आपको आएगा, अगर वो clear कर लेते हैं, तो आपको certificate मेल जाता है, इसके लावा और बहुत important information आपको में देना चाहूंगी, certification से related, so English for today जो की main platform है, यह follow करता है, CEFR standards, CEFR अगर आपको नहीं बता मैं बता दू, common European framework for reference for languages, that means CEFR के अंदर six English languages होते हैं, जो की एक certain standard globally बनाया गया है, एक किसी भी इंसान का English label test करने के लिए, so यहां पे अगर आप अपनी English की proficiency check करना चाहते हैं, so आपको बता दिया जाएगा, अगर आप test pass करते हैं, तो आपका क्या level है, यहां पे आप level देख सकते हैं, A1 से लेके C2 तक आपका level जाता है, अगर A1 आपका level आता है, that means आपकी proficiency beginner level की है, और अगर C2 तक आपका level आता है, that means आप expert है English में, so इस तरह से आपका English proficiency यहां पे check की जाती है, यह platform भी वही certification standard follow करता है, जो कि mostly international brands use करते हैं, so यहां पे आपको मैं बता दू, अब हम बात करेंगे certification कैसे लेना है, so login to enroll पे आप click कर सकते हैं, login करते ही आप यहां पे देख सकते हैं, मेरा यहां पे 100% complete option आ रहा है, but आपको क्या करना होग आपको login करते ही यहां पे option आएगा how to do the test, इस पे click कर दीजे, click करते ही आपको कुछ instructions मिल जाएंगी, किस तरह से आप test complete कर सकते हैं, total 90 minutes का time आपको दिया जाएगा, जिसमें around about 50 questions आप से पूचे जाते हैं, और questions आपको रहते हैं, mostly grammar, vocabulary, reading को इस section आपको listening section आपको सकता है, so उसी से आपको questions मिल जाएंगे, 90 minutes का time बहुत जादा होता है, बहुत अराम से आप अपने complete कर पाएंगे, बाकि एक idea से आप four times इस certification को दे सकते हैं, चार बार में बहुत अराम से आपकी certification निकल ही आएगी, अगर नहीं फिर भी कोई problem रह जाती है, so नीचे description पे जाएए, test plus certificate पे, click करते ही आपके questions यहाँ पे शुरू हो जाएंगे, so start test पे click कीजिए और आपके questions one by one आप complete कर सकते हैं, एक बार जैसे यह आपको complete हो जाएगा, so मैं आपको certification दिखा देती हूँ आप, so I hope आपको यह पूरी वीडियो पसंद आई है, और आपको step by step guide मिल गया है, इस certification तक पहुँचने का, बाकी अगर आपको थोड़ा सा भी doubt रह जाता है, पूछना मत भूलिएगा, नीचे comment section में आप उसे पूछ सकते हैं, इधर आप मेरे साथ connect कर सकते हैं मेरे whatsapp group में और मेरे telegram चानल पे, बाकी आज की इस वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलेंगे अग वीडियो में एक नए डॉपिक के साथ तब तक के लिए, thank you so much, have a good day